नरखेड़ की ओर से ट्रक में कपास भरकर कोलकाता की ओर जा रहा ट्रक नया कुंड के पास पलटने से ट्रक में शॉर्ट सर्किट होते ही ट्रक में लदा कपास पूरी तरह से जलकर खाक हो गया। घटना हाल ही में पारशिवनी तहसील सीमा के भीतर नया कुंड गांव के पास मंगलवार की शाम को घटित हुई।
जिसमें एक करोड़ पचास लाख रुपए का माल जलकर खाक होने का अंदेशा जताया जा रहा है। आग लगने की भनक चालक को होते ही चालक ने छलांग लगाकर अपनी जान बचाई। W B twenty three F zero five one three क्रमांक में ट्रक तीस टन कपास लेकर मंगलवार को नरखेड़ से कपास लादकर कोलकाता की ओर निकला था, जहां पारशिवनी से होते हुए आमड़ी फाटा की ओर जाते हुए बीच में नया कोन ग्राम के पास टर्निंग पर एक ट्रक पलटने से ट्रक में रखी बैटरी में शॉर्ट सर्किट होने से ट्रक में आग लग गई, जिससे उसमें लदा कपास पूरी तरह जलकर खाक हो गया। जैसे ही इस बात की भनक ट्रक चालक को लगी, उसने तुरंत ट्रक से कूदकर अपनी जान बचाई। पुलिस पाटिल ने घटना की जानकारी पारशिवनी पुलिस को तुरंत इस घटना की जानकारी दी। पारशिवनी पुलिस घटना की जानकारी मिलते ही पारशिवनी पुलिस घटना स्थल पर पहुंची। पुलिस निरीक्षक राहुल सोनवने और उनकी टीम घटना स्थल पर पहुंचते ही तुरंत खापा नगर परिषद अग्निशमन दल को बुलाया गया। जानकारी मिलते ही अग्निशमन की गाड़ी मौके पर जवानों के साथ पहुंची। भारी मशक्कत करने के बाद भी ट्रक में लदा कपास बुझाने में नाकाम हुई, जिससे ट्रक में लदा तीस टन कपास पूरी तरह खाक हो गया। आग इतनी भयंकर थी कि आग की लपटें ऊंची उठती नजर आने से नया कुंड निवासी वहां पर इकट्ठा जमा हो गए। रात के अंधेरे में हुई घटना में बचाव कार्य में बड़ी मुश्किल हुई, जिससे आग पर काबू नहीं पाया गया और कपास पूरी तरह जलकर खाक हो गई। वहीं तीस टन कपास की अंदाजन कीमत पचास लाख के आसपास बताई जा रही है। वहीं ट्रक की कीमत सत्तर लाख रुपए बताई जा रही है। कुल मिलाकर एक करोड़ बीस लाख का नुकसान होने की जानकारी प्राप्त हुई। रास्ते से दौड़ते ट्रक में अचानक शॉर्ट सर्किट होने से ट्रक में लदे कपास में आग लग गई। खापा नगर पंचायत के अग्निशमन दल ने इस आग पर काबू पाने में जी तोड़ प्रयास किया, लेकिन आग पर काबू पाने में अग्निशामक दल के जवानों को नाकामी मिली। पारशिवनी पुलिस इस घटना की आगे की जांच कर रही है।
थी और बांग्लादेश के लिए जा रही थी डेढ़ सौ। उसके बाद में ये कौन सा नाम, नया कुंड मोड़ में आया, टर्निंग लिया, झोल मार के गाड़ी पलट गई और वो बैटरी के वायरिंग से जल कर धुआं धुआं हो गया।
नयाकुंड। हम्म। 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 हम्म।
अनबैलेंस होने के कारण गाड़ी पलटी मारा और गाड़ी में तुरंत ही आग फैल गई।
हम्म। हम्म। एक
इस घटना में कम से कम एक करोड़ पच्चीस लाख का नुकसान हुआ है।
ठीक।
वीरेंद्र प्रसाद, कलकत्ता।
कहाँ से हो? हम्म, ठीक।
पारशिवनी से B C N news के लिए रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।